आप सभी को बता दें जो वेदर रिपोर्ट इस वक्त लेकर आए हैं, Weather Forecast, आप सभी को बता दें enhance rainfall activity over the district of north North Bengal during 14 to 18 June. 14 से 18 जून तक जो है इनहेंस rainfall activity दिखने वाली है डिस्ट्रिक्ट ऑफ North Bengal, यानी कि North Bengal के जो विभिन्न डिस्ट्रिक्ट हैं वहां पर इनहेंस रेनफॉल दिखने वाली है 14 से 18 जून तक। मैं राज साहनी और मेरे साथ मेरे सह प्रतिनिधि दीप्तो विश्वास इस वक्त लेकर आए हैं हम लोग Weather Forecast. आपको बताना चाहेंगे भारत सरकार, पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय, भारत मौसम विज्ञान विभाग, मौसम विज्ञान के उप महानिदेशक, क्षेत्रीय मौसम विज्ञान केंद्र के द्वारा जो है यहाँ पर एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसमें सीधे तौर पे कहा गया है कि enhance rainfall activity over the district of North Bengal during 14 to 18 June. 14 से 18 जून तक जो है काफ़ी रेनफॉल होने वाली है। North Bengal का जो इलाका है, North Bengal का जो इलाका है, उन सब जगहों पर जो है इनहेंस रेनफॉल यानी कि भारी मात्रा में जो है वर्षा होने वाली है। ऐसी ही जानकारी हम लोगों के पास आ रही है। पूरा जो निर्देशिका है भारत सरकार द्वारा वह जो है आप लोगों के सामने हम लोग रखने की कोशिश करेंगे। जानकारी जो है वह आप लोगों को हम लोग देने की कोशिश करेंगे। पूरा जो पत्र दिया गया है पश्चिम बंगाल सरकार को वह जो है आप लोगों के सामने हम लोग रखने की कोशिश करेंगे। Weather forecast, wide speed rainfall along with thunderstorm and lightning is very likely over the district of North Bengal during 14 to 18 June 2022। यानी कि वेदर जो फोरकास्ट है उसमें आ रहा है कि जो है काफ़ी मात्रा में जो है रेनफॉल होने वाली है, साथ ही साथ जो है थंडरस्टॉर्म भी होने वाली है, यानी कि तेज़ हवा भी चलने वाली है, तूफान होने वाली है, साथ ही साथ जो है बिजली भी जो है गिर सकती है, जैसा जानकारी दे रहे हैं। जो डिस्ट्रिक्ट है North Bengal के वहाँ पर जो है 14 जून से लेकर 18 जून तक 2022 तक। वार्निंग, वार्निंग आपको बता दें 14 एंड 15 जून 2022 येलो वार्निंग है जो heavy to very rainfall, heavy to very rainfall किन डिस्ट्रिक्ट में होगा? 7 to 20 cm is likely over Cooch Behar, Cooch Behar, Alipurduar and heavy rainfall 7 to 11 cm is likely over Jalpaiguri, Darjeeling and Kalimpong district. आपको बता दें येलो जो है, येलो रंग की जो है सतर्कता जारी की गई है। 14 और 15 जून को जो है येलो वार्निंग दिया गया है, जहां पर बताया जा रहा है कि हेवी जो है रेनफॉल होने वाली है। 7 to 20 cm is likely over Cooch Behar, Alipurduar, इन सब जगहों पर जो है हेवी रेनफॉल होने वाली है। साथ ही heavy rainfall 7 to 11 cm is likely over Jalpaiguri, Darjeeling और कालिम्पोंग डिस्ट्रिक्ट में जो है येलो वार्निंग दिया जा रहा है। ऑरेंज वार्निंग, ऑरेंज वार्निंग जो है 16 जून को है, जहां पर आपको बताना चाहेंगे heavy to very rainfall 7 to 20 cm at a few places with extremely heavy rainfall less than 20 cm at at once Two places is very likely over Cooch Behar और अलीपुरद्वार डिस्ट्रिक्ट में जो है 16 जून को जो है काफ़ी ज़्यादा संख्या मात्रा में जो है वर्षा हो सकती है, लेस देन 20 सीएम। दूसरा जो सतर्कता है ऑरेंज वार्निंग को लेकर heavy to very rainfall 7 to 20 is likely over Jalpaiguri district और दार्जिलिंग डिस्ट्रिक्ट में भी जो है हेवी रेनफॉल हो सकती है। तीसरा जो ऑरेंज वार्निंग है heavy rainfall 7 to 11 cm likely to Kalimpong और नॉर्थ और साउथ दिनाजपुर, यानी कि उत्तर दिनाजपुर और साउथ दिनाजपुर, साथ ही साथ मालदा डिस्ट्रिक्ट और जो है कालिम्पोंग डिस्ट्रिक्ट, इन डिस्ट्रिक्ट में भी जो है हेवी रेनफॉल होने वाली है अप्रोक्स 7 टू 11 सीएम जैसी सतर्कता जारी की जा रही है। ऑरेंज वार्निंग दिया जा रहा है कि 16 जून को जो है इन सब जगहों पर North Bengal के जो विभिन्न डिस्ट्रिक्ट हैं जैसे कि कालिम्पोंग, नॉर्थ दिनाजपुर, साउथ दिनाजपुर, साथ ही साथ मालदा डिस्ट्रिक्ट में हेवी रेनफॉल होने वाली है। 17 जून 17 जून को ऑरेंज वार्निंग है, heavy to very rainfall 7 to 20 cm is likely over Cooch Behar, Alipurduar and heavy rainfall 7 to 11 is likely over Jalpaiguri, Darjeeling and Kalimpong, North Dinajpur and South Dinajpur, यानी कि उत्तर दिनाजपुर और दक्षिण दिनाजपुर के साथ विभिन्न जगहों पर जो है 17 तारीख को भी जो है हेवी रेनफॉल रहने वाली है। 18 तारीख को भी जो है ऑरेंज वार्निंग है, यानी कि उस दिन भी जो है हेवी रेनफॉल रहने वाली है। Heavy rainfall to seven to twenty is likely को over Cooch Behar, Alipurduar, Jalpaiguri, North Dinajpur and South Dinajpur district. यानी कि अगर आप पूरा अगर पकड़ ले यहाँ पर जो ए, मौसम विभाग द्वारा पूरे भारतवर्ष की जो भारत सरकार की जो मौसम विभाग है, पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय, भारत मौसम विभाग, मौसम विज्ञान के उप महानिदेशक द्वारा जो है यहाँ पर जारी की गई है, ए, कोलकाता अलीपुर अलीपुर से जो निर्देशिका जारी की गई है, enhance rainfall activity over the district of North Bengal during 14 to 18 June. जिन सब जगहों पर यह हेवी रेनफॉल होगा आपको बता दें, Cooch Behar, Alipurduar, Jalpaiguri, Darjeeling district, Kalimpong district, North Dinajpur, South Dinajpur तथा मालदा डिस्ट्रिक्ट में जो है 14 जून से लेकर 18 जून तक जो है काफ़ी ज़्यादा संख्या में जो है वर्षा होने वाली है। ऐसी ही सतर्कता जो है जारी की गई है मौसम विभाग द्वारा। आपको बताना चाहेंगे 14 जून से लेकर 18 जून तक जो है 2022 को जो है सतर्कता जारी की गई है। साथ ही साथ जैसा बता रहे हैं कि वर्षा जो है काफ़ी मात्रा में तो होगी ही, साथ ही साथ चौदह तारीख को कैसा किन किन डिस्ट्रिक्ट में इफेक्ट पड़ेगा, पंद्रह को किन किन डिस्ट्रिक्ट में, सोलह को किन किन डिस्ट्रिक्ट में, सत्रह को किन किन डिस्ट्रिक्ट में, अठारह को किन किन डिस्ट्रिक्ट में इफेक्ट पड़ेगा, कितना रेनफॉल होगा, यह भी जो है निर्देशिका जारी कर दी गई है। साथ ही साथ हेवी रेनफॉल के साथ थंडरस्टॉर्म भी होगा कुछ इलाकों में, साथ ही साथ कुछ इलाकों में भी जो है बिजली भी जो है गिर सकती है, ऐसा ही अनुमान वेदर जो है फोरकास्ट आ रहा है जो मौसम विभाग है भारत सरकार का उनके द्वारा। और इसी कारण से हम लोग जो है आप लोगों के सामने यह प्रतिवेदन लेकर आए थे। फिर से एक बार बता दें, जो दर्शक अभी अभी हम लोगों के साथ जुड़े हैं कि North Bengal के जो डिस्ट्रिक्ट हैं कूचबिहार, अलीपुरद्वार, जलपाईगुड़ी, कालिम्पोंग, दार्जिलिंग, उत्तर दिनाजपुर, दक्षिण दिनाजपुर और मालदा डिस्ट्रिक्ट, इन सब डिस्ट्रिक्टों में काफ़ी ज़्यादा मात्रा में जो है वर्षा हो सकती है। 14 जून से लेकर 18 जून तक ऐसी ही ऐसी ही जो है निर्देशिका जारी की गई है, सतर्कता जारी की गई है मौसम विभाग द्वारा। साथ ही साथ हेवी रेनफॉल के साथ तूफान भी आ सकता है, थंडरस्टॉर्म भी आ सकती है, साथ ही साथ जो है कुछ जगहों पर बिजली भी गिर सकती है। ऐसी निर्देशिका मौसम विभाग द्वारा किया जा रहा है। तो जो भी North Bengal के विभिन्न डिस्ट्रिक्ट के रहने वाले हैं उन लोगों के लिए यह निर्देशिका थी और आप लोग भी जो है इन सब दिनों में जो है बाहर जाने से बचे, सुरक्षित स्थानों पर ही रहा करें, यही हम लोग न्यूज टुडे की ओर से कहना चाहेंगे। इसी तरह की हर छोटी बड़ी खबर, न्यूज अपडेट, इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप लोग जुड़े रहिए न्यूज टुडे इंडिया के साथ। मेरे सह प्रतिनिधि दीप्तो विश्वास के साथ मैं राज साहनी Islampur से।